बच्चों, आपके सामने अस्सी शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन। Yes, start. आज जिस दौर में हम जी रहे हैं, उसके बारे में किसी ने बिल्कुल सटीक कहा है कि आज हमारे मकान अच्छे हैं, लेकिन घर टूटते जा रहे हैं। घर में पति पत्नी दोनों कमा रहे हैं, लेकिन तलाक के मामले में बढ़ रहे हैं। हम चाँद पर पहुँच गए, लेकिन सड़क पार करके नए पड़ोसी से बात करने में हमें दिक्कत है। बिजनेस में मुनाफा हो रहा है, लेकिन रिश्ते उथले होते जा रहे हैं। कुल मिलाकर कहें तो दिखाने के लिए हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मन में पवित्र विचार, पवित्र भावनाएँ कम होती जा रही हैं। इस दुनिया में संसाधनों की कमी नहीं है, कमी मानवता की है। सच्ची मानवता के लिए सफलता के मायने समझने होंगे। सफलता की सच्ची परिभाषा समझनी होगी। हम सबके मन में है कि पैसे कमा लिए या एक बड़ी इंडस्ट्री चला ली तो हम सफल हो गए। यह सफलता नहीं, यह ग्रोथ है। <clears throat> प्रगति और सफलता में बहुत बड़ा फ़र्क है। पैसा कमा लेना सफलता नहीं है, यह ग्रोथ है। इसके लिए पहली सबसे बड़ी ज़रूरत है विचारों की स्वच्छता, सात्विकता और विचारों की समृद्धि। विचारों में स्पष्टता होनी चाहिए। इंसान अपने विचारों से ही बना है। सफलता में सबसे पहली <clears throat> सीढ़ी विचार है। विख्यात लेखक ने लिखा है कि मानव जाति का इतिहास विचारों का इतिहास है। कुछ विचार आया, विचार के ऊपर कुछ चिंतन किया, चिंतन करते करते कुछ बढ़िया संकल्प किया, उन्हें कार्य रूप में लागू किया और इस तरह मानव जाति का यह रूप हमारे सामने है। जापान में कोई प्रजाति की मछली होती है। जन्म के समय यह एक या डेढ़ इंच की होती है। इसके बाद अगर इसे टब में रखकर पाला जाए तो यह जीवन में सिर्फ दो या तीन इंच तक ही बढ़ती है।
वहीं अगर इसे एक्वेरियम या वाटर टैंक में रखें तो यह आठ से दस इंच तक बढ़ती है। <clears throat> और अगर इसे किसी तालाब में पाला जाए तो यह दो तीन फीट तक बड़ी हो जाती है। दशकों तक वैज्ञानिक संशय में रहे कि उसी प्रजाति की मछली का विकास अलग-अलग तरह से कैसे हो सकता है। शोध में सामने आया कि मछली दरअसल परिवेश के आधार पर खुद के विकास को सीमित कर लेती है या बढ़ाती है। वह सोच लेती है कि मेरे लिए तैरने की इतनी जगह है। वह मानसिक रूप से यह स्वीकार कर लेती है, पर उसकी साइज़ निर्भर करती है। यही बात मनुष्य पर लागू होती है। अगर आपने खुद को सीमित कर लिया तो विकास वहीं रुक जाएगा। रतन टाटा ने एक दीक्षांत समारोह में बड़ी अद्भुत बात कही कि अपनी सफलता को अपने बैंक अकाउंट में उपलब्ध राशि से न आंकें। सफलता को इससे भी <clears throat> मत आंकें कि दुनिया के कितने देशों में आप व्यापार कर रहे हैं, आपने कितने कर्मचारी नौकरी पर रखे या अपनी सफलता को अपने उत्पादों की संख्या से भी न मापें। सफलता का एक ही पैमाना है कि आपकी इस यात्रा में आपने कितने लोगों का जीवन ऊपर उठाया। इंग्लैंड में आईसीसी की एक मीटिंग हो रही थी। मीटिंग का मुद्दा था कि फुटबॉल जितने पैसे क्रिकेट में क्यों नहीं है। तीन घंटे की चर्चा में छोटे मोटे निर्णय हुए, कुछ पर कुछ ठोस नहीं निकला। या वहाँ बैठे आईसीसी के एक क्लर्क ने कहा कि क्या मैं कुछ राय दे सकता हूँ। उन्होंने कहा कि फुटबॉल जितने पैसे क्रिकेट में भी आ सकते हैं, अगर एक निर्णय ले लें। अभी क्रिकेट में टेस्ट वनडे फॉर्मेट है, अगर एक और फॉर्मेट लेकर आएँ, गेम का समय कम करें, बीस ओवर का मैच कर दें तो परिस्थितियाँ बदल सकती है। वहाँ बैठे दिग्गजों ने यह आइडिया नकार दिया।
100 ideas that change the world नामक किताब में लिखा है कि 70 प्रतिशत से ज़्यादा विचार पहली बार बताने पर रिजेक्ट हुए थे, पर वो बाद में क्रांतिकारी साबित हुए। टी ट्वेंटी क्रिकेट फॉर्मेट का आइडिया पहले खारिज हुआ, लेकिन बाद में यह हिट साबित हुआ। यह विचारों की ताकत है। विचार सबसे ताकतवर हैं, बस उनमें पवित्रता बनाए रखने की ज़रूरत है। धन्यवाद।